हेलो स्टूडेंट्स, आज का ये वीडियो है Class 2 के बच्चों के लिए। आज मैं आपको पढ़ाऊंगी अध्याय 13 Maza ya Saza. यह एक कविता है। आइए इस कविता को पूरा पढ़ते हैं। बीच सड़क पर खड़े खड़े ही चौबे जी ने केला खाया। बीच सड़क पे क्या कहते हैं चौबे जी, वो खड़े खड़े वो केला खा जाते हैं। मुँह बिचकाकर छिलका फेंका, छड़ी उठाकर कदम बढ़ाया। फिर क्या करते हैं, केला खा के वो जो केले का जो छिलका होता है उसको क्या करते हैं कि बीच रास्ते पर उसको फेंक देते हैं और फिर छड़ी उठाकर वो चल पड़ते हैं। फिर छिलके पर पैर पड़ गए, फिसले, फिर गिरे पड़े धड़ाम। वो क्या करते हैं, जो जिस केला के छिलकों को रास्ते में फेंकते हैं उसी पे उनका पैर चला जाता है, जिससे क्या होता है कि केला के छिलके से वो फिसल जाते हैं और वो गिर जाते हैं। पगड़ी बिगड़ी चश्मा टूटा, जो उनका पगड़ी जो सर पर रहता है वो बिगड़ जाता है और जो चश्मा होता है वो टूट जाता है। मुंह से निकला मर गए राम, जो उनके मुंह से निकलता है कि मर गए, बहुत ज़ोर से गिर जाते हैं। छिलका बोला चौबे जी केले का तो यही मज़ा है, बीच सड़क पर छिलका फेंके उन लोगों को यही सज़ा है। मतलब फिर उसमें क्या करते हैं कि केला कहता है कि चौबे जी यही तो मज़ा है, आप बीच सड़क पर केले के छिलकों को फेंक दिए हैं तो इससे क्या होता है, जो केला का छिलका फेंकता है उसी को ही सज़ा मिलती है। जिससे हमें इस पाठ से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें कोई भी खाने की चीज़ को अगर खा लेते हैं तो उसके रैपर को कभी भी हमें बीच सड़क पर नहीं फेंकना चाहिए। हमारे हर सड़क के एक डस्टबिन होता है, कूड़ेदान होता है, उस कूड़ेदान में वो चीज़ को डाल देना चाहिए। आइए इस पर इसको शब्दार्थ है, इसको याद कर लेना। मुंह बिचकाना, मुंह चिढ़ाना, मुंह बनाना, पगड़ी सिर पर पहनने का वस्त्र, धड़ाम धम से जोर से, सज़ा दंड। ये सारे शब्दार्थ को याद कर लेना है।